प्रेशन है आपका कि इंडिया में रहने वाले लोग बहुत हार्ट वकिंग करते हैं उसके बावजूद सफर बहुत करते हैं पूजा पाड़ भी बहुत करते हैं धरम ध्यान जब तब भी बहुत करते हैं फिर भी इतना कस उठाते हैं और फॉरेन में रहने वाले लोग इतन क्या कारण है तो यहां there are so many reasons, बहुत सारे कारण है, पहली बात तो यह, कि भारती आदमी के सोच का तरीका ही दूसरा है, और out of indians के सोच का तरीका ही दूसरा है, हमारे यहां पर हर सोच में इसपस्टता का अभाव है, क्लेरिटी नहीं है, हम लोगों कि यहां vision की क्लेरिटी नहीं है, मैंने कल भी एक example दिया था, यहां हम लोग क्या करते, सुबे पूजा पाड़ करते वे धन की निंदा करेंगे, मो माया की निंदा करेंगे, इन सब को दुख्या घर बताएंगे, इन सब को खारा जैर चाहिए हैं तो यह दो धो, यहां गिल रही हैं सच बोल रही हैं नहीं हमारेहां vision की clarity नहीं, आप चाहते क्या हो छुआ तो बनो, फोरें के आदमे के पास में यह formalities नहीं है वह उसका vision clear, पैसा चाहिए तो पैसा चाहिए हमारे यह इं पैसा बी चाहिए और पैसे को वarmed और बात बात में घरवालों को डाटेंगे उनकी इज्जत करेंगे और उनको यह फिल करवेंगे कि तुम तो कुछ समझदार ही नहीं हो जो समझदार हो तो मैं ही आदमी हूं बस अब अब अता गर में कैसे प्रेम रहेगा हमारे यह बड़ी ओप चारिकता हैं है बिना विश्वास ही गलत है हर आदमी सोचता है जूड वोले भी ना पैसा हो नहीं सकता टेक्स तो चुरा नहीं पड़ेगा भाई-भाई में जगड़े तो हुएंगे मतलब हम लोग मान के चलते और अपने गलत विश्वासों के तहट जिंदगी जीते हैं हमें एक्छूल में कह और धर्म भी किसले करता है धर्म भीरू होने की वज़े से धर्म करता है हम लोग धर्म क्यों करते हैं धर्म भीरू है धर्म से डर्ते हैं पाप बनने से डर्ते हैं नरक से डर्ते हैं भगवान से डर्ते हैं इसलिए तो धर्म करते हैं हम कौन सा धर्म समझ के करते हैं वो लो हमारे यहां तो हर चीज अपचारी के, भूख लगी होगी ना, तब भी कोई कह भी देना कि खाना खालो, तो कहेंगे, नहीं, नहीं, पेट भरा हुआ, अभी गर से खा के आया हूँ, नहीं बोलते, किसी के गर चले जाओ अब लोग, और सामने वाला बोले, कि खाना खालो, औ भी कहोगे, नहीं, नहीं जी, भूख बिल्कुल नहीं, अरे भाबी जी कस्क मत करो, मैं तो गर से खाकर के आया हूँ, और सपोज वो दुबारा तिबारा कहेगा ना, तो खालोगे, खाओगे या नहीं, खाओगे, कहने का मतलब यह हुआ, कि हमारे यहां पर धरम के नाम प करके, बाद में चड़ाने का वाइदा करके, भगवान से अपने इच्छाओं की पूर्ती चाहते हैं, बड़ी अविज्यानिक तरीके से हम लोग भक्ती करते हैं, अविज्यानिक तरीकों से धार्मिक क्रियाएं करते हैं, क्योंकि धरम को हम समझने की कोशिश भी तो नहीं मेरे सुरक्षा उतनी ज़्यादा बढ़ेगे अकसर लोग इसी वज़े से जब तब ज़्यादा करते हैं और इसलिए करते हैं कि थोड़ा बगवान खुश रहेगा तो मैं जितने पाप कर रहा हूं ना इसका फल मुझे कम देगा हाकिकत है हम इंडियन्स लोगों की सोच ही बड़ी अजीब हो गरीब है इसलिए हम लोगों का जब तब सब देखा जाए ना तो बड़ा इसकीं डिप भी नहीं होता ज़रा सा कुछ गढ़ना चेंज होगी ना सब छूट जाने वाला है कुछ गर में प्रतिकुलता हो गही तो को कि है भगवान है कनाया तेरे से तो मेरा विश्वास ही अड़ गया तुमेरा कुछ बला नहीं करता हम भगवान को भी सीधा तुरे स्कृत करके आ जाएंगे तुने मेरा क्या किया मैंने इतने सालों तक तेरी पूजा की तुने मेरा किया तो किया क्या हम लोग ठाभ भक् जाद आदमी खराब नहीं है, पूरा व्य्यवस्थाइं क्वद्सक्राइं विक्रतएं, एक तंफार खराब है। तो एक सही, जैसे समझो, एक बगीचे के अंदर बहुत जादा प्रदूशन हो, गंदगी खट्टी हो, और वहां पर आप गुलाब के पौधे लगाओ, तो बिचारें गुलाब के पौधे, वह सो लगाए हो, तो नब्बे तो वैसे ही सूख जाने, वह गंदगी उनको पनप नहीं नहीं देगी, खिलना ही नहीं देगी, और दस लग बे गए तो उनकी खुश्बू नहीं फैलने देगी, क्योंकि सौ गंदगी के धेल, और दस गुलाब के फूल रख दो, तो खुश्बू आएगी या बदभू आएगी, तो हमारी इंडिया में तो प्राब्लम यह ह कि सौ तो गंदगी के धेल लगे हैं और दस गुलाब के फूल हैं वो सच्छे धारमिक कह दो या सही समझदार लोग कह दो वो सौ में से दस लोग मिल जाए तो बड़ी बात है बागी के सारे लोग केवल एक भेड चाल में अपनी जिंदगी पूरी करते हैं इसलिए इस इंड के लोग ऑनेस्ट नहीं हैं जितनी समझदारी की बाते हम जानते हैं उसको फॉलो नहीं करते हैं आपने कितनी बार सुना सफाई रखनी यतना से काम करना लेकिन अभी यहां भी खाना होगा ना तो भी लोग सफाई नहीं रखेंगे यतना से काम नहीं करेंगे कितनी बार कोचेगा कि कुर्सी का धेर पड़ा अपनी कुर्सी उठा के उसी पर रखो हर आदमी कुर्सी छोड़के जाएगा और मैं इतनी बार यहां कह चुकी हूं लेकिन मैं रोज देख रही हूं कि यहां कोई एक या दो आदमी मुश्किल से होता है जो अपनी कुर्सी व्यवस्तित पर ग creatives के जाता है वागि सब इस ही छोड़के जाते हैं अग्याय लिखा मँश्केन खोलना हर बार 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 बैठेवा आजमी को कहना पड़ता है कि जूते वाहँ खोलो आंटीजी यहां उन प्खोलो कि मालक छोटी मोटी बाती भी मैनर्स की बाते भी हमारे पास में नह और कोई दूसरा हमें डिसिप्रिंट में रहने को कह दे उस आदमी से तो मूह चिडा लेते हैं वो सादमी से तो अपनी दूरियां बनाना शुरू कर देते हैं क्योंकि इसने मुझे कैसे कह दिया हम जाना ही बंद कर देंगे इमानदारी की बात है यह हम साधू है इसलिए अपने आपको पहले इमांदार बनाना होगा अपनी सोच को विज्ञानिक बनाना होगा और अपने हर कार्ये को सही तरीके से करने की कला सीखनी होगी तब कहीं जाकर के इंडिया foreign countries के लोगों की तरे के शुल्जी हुई जिंड़ी जी पायेगा और कम से का हमारे एा साधू साधू संथ भी, sorry to say, साधू संथ भी लोगों को जीने का सही तरीका नहीं बतला पाते हैं, वे भी लोगों को दराते हैं, अथ्मा लालत से वढ़ते हैं, और साधू संतों के कारण भी हमारे समाज की सब्यतायें विक्सित नहीं हो पाती, ये भी एक बहुत बड़ा कारण है कि सादू संथ खुद भी समझदार नहीं होने की वज़े से इतनी सारी पब्लिक के लेवल को रेज नहीं कर पाते और फिर जो वाकई समझदार लोग है वो सादू संथों के पास आना भी पसंद नहीं करते नहीं पसंद करते हैं उसका कारण सादू संस्वयम है तो दुनिया में भारत में इतने ज़्यादा सन्यासी है इतने ज़्यादा सादू लोग है हर धरम के अंदर हिंदों में भी हज्जारों भरे पड़े हैं जेनियों में भरे पड़े हैं इतने सादू है लेकिन वो सारे लेकिन हम लोग इल्मानदार सादू नहीं और इमानदार संवानो पाशक नहींहें अब दौनों में ही कमियां तो बया Oliver का जयसा बाप वैसा बेटा तो करें तो करें क्या आक आप बोलिये सुनिता जी